पाकिस्तान स्टॉक डेटा चैनल में खुशामदीद उम्मीद है आप खेरियत से होंगे तो देखते हैं मार्केट का कैप मैन अनैलेसिस तो जी एक भाई ने कहा था कि अल अबास शुगर का रिव्यू कर दें तो बेसिकली हमने तो वैसे आपको अपनी वीडियो में बताया हुआ है कि शुगर सेक्टर पे इस वक्त हमारा इंट्रेस्ट नहीं है और हम इस वरकनावस में एंट्री लिये और जब तक कोई एक्सपोर्ट की प्रॉपर तरीके से जादत नहीं मिलती ज्यादा माल एक्सपोर्ट करने की जालत नहीं मिलती हम उसको अवर्ड करेंगे लेकिन फिर भी चलो टाइम था मतलब इसका मतलब भी होते है कि पर उसके रिविडेंट 25 रुपे का हो गया है और अगर इसके इस कौर्टर के रिजर्ट्स देखें देखें छे महीने में इसके जो है EPS थी तकरीबन 86 अर्णिंग पर शेर थी और इस कौर्टर में सिर्फ 8 रुपे है Gross Profit भी कम हुआ, Sales भी कम हुई असल में हमें लगता वैसे ये है कि जो Sugar Company है ये ज्यादा Sales कर नहीं रहीं ये इसी चक्कर में बैठी है कि किसी तरह हमें Export की इजादत मिल जाए और जैसी मिलेगी इजादत हो सकते कम की मिले, अंदर खाते, जादा बेच दें, कुछ कर दें, कुछ पता नहीं होता है नोगों का लेकिन ये जादा तर Sugar Company है इसी इंतजार में बैठी है कि इनको इजादत कम मिलेगी, हमें ऐसा लगता है और अगर जादा बड़ी जादत मिल गी, तो फिर इनके सब के Profits Revive हो सकते हैं, वरना भी हालात अच्छे नहीं है आगे बढ़ने से पहले, बताते चलें, हम कोई Buy Sell Call नहीं देते, सिर्फ Fundamental Analysis करते हैं फैसला सबने खुद करना है, क्योंकि मुनाफ़े में मौच अपनी अपनी और नुकसान में दौड अपनी अपनी अब अगर इनके Trend को देखें, तो देखें, पिछले हर quarter के मकाबले में इस मरतबा Sales काफी कम रही और Gross Profit भी सबसे कम रहा इस quarter में, Net Profit भी कम रहा, EPS भी कम रही अच्छा अगर इनकी History देखें, तो ये डिविडेंट जो हैं तकरीबं 50 से 60 रुपे के दिम्यान देते हैं चाहे EPS जहां मर्जी चली जाए तो इस साल भी अगर quarter 4 भी अच्छा ना रहा, तो शायद ये उतना ही 50 रुपे तक का डिविडेंट दे दें और 50-55 रुपे का डिविडेंट ये रखते हैं और इनका जो रेट चल रहा है 522 उसे साब से ये बिलकुल डिविडेंट के जो tier 1 में होता है उसमें बड़ी मुश्किल से जो है ये उसके दिर्वाजे पर पहुंच गया है तो उसे साब से अगर आप इसमें करना चाहें तो कर भी सकते हैं क्योंकि इस टाम पर बहुत सार इश्यू के कंपनिया जहें लॉंग टर्म व्यू के साथ विडाउट एक्सपेक्टिंग तूमच तो ये है कि इतनी कंपनिया लॉसस में हैं वहां पे इनों अभी भी अपनी profitability maintain की हुई है लेकिन ये है कि अगर इनका बात वही है कि अगर इनका EPS काफी बहतर एक्सपोर्ट की जाज़त मिल गी और Q4 में EPS अच्छा हो भी गया फिर भी dividend हम इसे बहुत जाद एक्सपेक्ट नहीं करते और ideal scenario में इसकी price इसी range में साढ़े 400 से साढ़े 500 की range में ही रहे करके कहीं भी पहुंच जाती है तो अगर आप करना चाहिए तो कर लें इस टाइम पर हम बहराल हमारा sugar sector में किसी भी company में हमने कोई share खास खरीदा नहीं हुआ जैसे हमने कहा ना कि हम वो export का इंजार करें हैं अगर वो जाद मिलेगी तो फिर सोचेंगे वरना हम avoid करेंगे तो this is okay लेकिन कोई पता नहीं अगर Q4 में भी इनकी 7-8 रुपे की EPS आती है तो हो सकता है इस साल पता नहीं dividend 50 तक भी देंगे कम ना कर दें ये हिसाब किताब है जीस का ये सारा डेटा हमने PSX की साइट से लिया आप खुद validate करें फिर अपना फैसला करें याद दिहानी करवा दें कि बाएसल कॉल नहीं थी वजह पहले बता चुके तज़्दिया पसंद आया तो share like subscribe करें bell icon पे क्लिक करें खुश रहें और अपने अमल पे तौज़ दें अल्ला के हवाले